Hlo friends, welcome back again to my channel Target PCS Judiciary. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Section 107 से Section 110 of CrPc को एक इजी टैबुलर फॉर्म में। तो हम चलते हैं फिर अपने टेबल की तरफ। इसका पहले देख लीजिए पर्टिकुलर मैंने क्या क्या लिखा है। सेक्शन यहाँ पे ऊपर 107, 108, 109 और 110 लिख दिए हैं। सबसे पहले मैंने लिखा है कि बॉन्ड किस लिए बना रहे हो, तो बॉन्ड फॉर, ये इनके चारों कॉलम्स हैं। फिर कौन सा मजिस्ट्रेट इसका ऑर्डर देगा ये लिखा है। फिर रीज़न कि क्यों बॉन्ड भरवानी है, और ये जुरिस्डिक्शन कि ये जो हमारे मजिस्ट्रेट साहब हैं ये अपने जुरिस्डिक्शन के अंदर करेंगे या जुरिस्डिक्शन के बाहर भी बॉन्ड ऐसा साइन करवा सकते हैं किसी व्यक्ति से, और कितने टाइम के लिए बॉन्ड साइन कराई जाएगी, और श्योरिटीज़ चाहिए भी हैं कि नहीं चाहिए। तो चलते हैं फिर हम Section 107 और 108 को पहले डिस्कस करते हैं। 107 और 108, 107 में जो बॉन्ड भरवाई जाएगी वो पीस के लिए भरवाई जाएगी, कि मतलब जो बंदा है आपको लग रहा है कि वो पीस डिस्टर्ब करेगा तो आप उससे कह दो कि भाई आओ आप और हमारे पास एक बॉन्ड फॉर कीपिंग पीस भर के चले जाइए। कौन करेगा ये? एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट करेंगे। रीज़न क्या है देखते हैं। Person likely to commit breach of peace, मतलब जिस बंदे को हम बॉन्ड भरवाना चाह रहे हैं हमको लग रहा है कि वो कमिट करेगा क्या, ब्रीच ऑफ पीस, मतलब हमारे यहाँ की पीस को डिस्टर्ब करेगा या फिर डिस्टर्ब पब्लिक ट्रैंक्विलिटी और do wrongful act likely to cause the same, या तो वो पीस और पब्लिक का जो पूरा रहने का तरीका उसको डिस्टर्ब करेगा या फिर कोई ऐसी हरकत करेगा। देखिए या तो एनी रॉन्गफुल एक्ट जिससे ऐसा हो सकता है, ये दोनों चीज़ें कि ब्रीच ऑफ पीस हो सकती है या फिर डिस्टर्बिंग ऑफ पब्लिक ट्रैंक्विलिटी हो सकती है। और जुरिस्डिक्शन देख लेते हैं। ये जो जुरिस्डिक्शन है इसका Section 107 का, तो ये जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट साहब हैं ये अपने जुरिस्डिक्शन के अंदर या फिर बाहर दोनों ही जगह ये पीस मेकिंग का बॉन्ड साइन करवा सकते हैं। देखिए विद इन और बियॉन्ड लोकल जुरिस्डिक्शन। और टाइम इसका क्या होगा, वन ईयर, वन ईयर के अंदर ही होगा जो भी होगा। ये डिसाइड कौन करेगा, वही एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट। श्योरिटीज़ चाहिए कि नहीं, तो विद और विदाउट श्योरिटीज़ दोनों ही केसेस में ऐसा हो सकता है। 108 देखते हैं, इसमें बॉन्ड है गुड बिहेवियर की, कौन भरवाएगा, वही एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट। रीज़न क्या है, person disseminating seditious matter, obscene matter और डिस्टर्बिंग रिलीजियस हार्मनी। डिसेमिनेटिंग का मतलब होता है इधर उधर डिस्ट्रीब्यूट करना, तो ये जो बंदा है या तो सेडिशियस मैटर डिस्ट्रीब्यूट करेगा या ओब्सीन मैटर, या फिर डिस्टर्ब करेगा हमारी रिलीजियस हार्मनी में, कोई ऐसा भाषण देगा या कुछ भी मतलब ऐसा मैटर डिस्ट्रीब्यूट करेगा जिससे लोगों को जो रिलीजियस हार्मनी है लोगों की वो डिस्टर्ब हो जाएगी। इसमें भी जूरिस्डिक्शन दोनों ही हो सकते हैं, या तो विद इन या फिर बियॉन्ड। टाइम इसमें भी वही वन ईयर, वन ईयर का बॉन्ड साइन होगा, वन मतलब जो टाइम होगा वन ईयर के अंदर ही होगा, और जो टाइम ये तो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट ही डिसाइड करेंगे। श्योरिटीज़, इसमें श्योरिटीज़ हो या ना हो दोनों ही चलेगा। अब चलते हैं 109 और 1010 में। 109 और 10 दोनों में ही गुड बिहेवियर के लिए बॉन्ड भरी जाएगी, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट भरेंगे।
भरवाएंगे मतलब उस बंदे से। इसमें 109 में क्या है, क्यों भरवा रहे हैं? Person taking precautions to conceal his presence with a view to commit cognizable offence. हमें पता चला है, मतलब एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को पता चला है कि जो भी बंदा आया है इनके जुरिस्डिक्शन में वो अपने आप को छुपाने की कोशिश कर रहा है। क्यों? क्योंकि उसको कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस कमिट करना है। तो फिर अब ये क्या करेंगे, लेकिन इसमें ये बात है कि विद इन लोकल जुरिस्डिक्शन ही होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और फिर इसका भी बॉन्ड वही 1 ईयर और विद और विदाउट श्योरिटीज़ दोनों हो सकता है। अब 1010 में देखते हैं, इसमें जो बॉन्ड भरी जाएगी वो गुड बिहेवियर के लिए होगी, वही एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट भरवाएंगे। है किसके लिए? हैबिचुअल ऑफेंडर्स के लिए। इसमें हैबिचुअल ऑफेंडर्स में काफ़ी अंदर आईपीसी के काफ़ी चीज़ें दी हुई हैं, उतना आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी एक्ट्स दिए हुए हैं, तो एक्ट्स पे बस सिंपल सा क्वेश्चन बन के आ जाता है प्री में कि कौन से एक्ट में हैबिचुअल ऑफेंडर होगा या बॉन्ड भरवाई जा सकती है या नहीं, तो वो एक्ट्स एक बार आपको देखने पड़ेंगे, वो देख लीजिएगा। अब बाकी ये भी विद इन लोकल जुरिस्डिक्शन होगा। इसमें ये सबसे अलग चीज़ ये है कि इसकी बॉन्ड का जो टाइम पीरियड होगा ये विद इन 3 इयर्स होगा। बाकी तीनों सेक्शंस में जैसे आपने देखा था, एक बारी मैं आपको बाकी तीनों सेक्शन एक मतलब कंपैरेटिव फॉर्म में दिखाती हूँ। ये देखिए 1 1 1 और सिर्फ इसमें 1 1 0 में ही 3 इयर्स का है। और इसमें ये भी चीज़ अलग है कि इसमें विथ श्योरिटीज़ है, तो ये आपको याद करना है। आप टेबल चाहिए तो कॉपी कर लीजिए, ये ईजी रहेगा आपको याद करने में। इसलिए मैंने पर्टिकुलरली दो दो कॉलम्स की भी फ़ोटो क्लिक करके डाल दी है, जिससे आपको जैसे कॉपी करना रहेगा तो उसमें आपको आसानी रहेगी। तो फिर मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, अब जो नेक्स्ट वीडियो मैं लेकर के आऊँगी उसमें Section 107 से लेकर के 119 तक का पूरा कवर करूँगी। उसमें एक टेबल या चार्ट, फ्लो चार्ट आप कह सकते हो, पूरा बना है, उसमें आपको पूरा अच्छे से उसका प्रोसीडिंग समझ में आ जाएगा। तो वो भी वीडियो मैं जल्दी लेके आऊँगी। बाकी थैंक्स फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को और लाइक और शेयर अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर करिएगा। Thanks for watching friends, bye.